नमस्कार स्वागत है आपका मेरे चानल में आज हम बनाएंगे धाबा स्टाइल पनीर इसके लिए मैंने घर में ही बनाकर 400 गड़ा पनीर लिया है और इसे हम छोटी-छोटी क्यूब्स में काट लेंगे यह रेसिपी मैंने स्पेशली बैचलर्स को ध्यान में रखके बनाया है कि उनके पास mixer grinder वगेरा होते नहीं है तो बहुत जादा पीस ना यह सब ना पड़े मसालों को चॉपिंग करके ही से काम चल जाए तो यह पनीर को मैंने कट कर लिया ऐसे क्यूब्स में आप इसका साइज जैसा आप चाहे ह अब इसे हम थोड़ी से मसालों में लपेट लेंगे इसके लिए पनीर को एक कंटेनर में लीजिए इसके बाद इसमें थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च यह अच्छा कलर देगा थोड़ा सा हल्दी बुना हुआ जीरा और एक तू चमच पानी ताकि यह मसालों को पनीर की छेष्यों जले पर अच्छी से ऊपर अच्छी से पूट कर दें रखाव शड़ा सा नमक बहुत जाखा नमक ऋना है वह हम बाद में सबढ़ी बनाते टाइम डाल साते हैं इसे हम मसाले में अच्छे से कोट कर लेंगे उसके बाद पनीर को एक तरफ तरफ रखेंगे और फि फिर इसमें हम घी डालेंगे, घी हम बाद में इसलिए डालते हैं ताकि हमारा जो घी है वो जले ना, तेल हमारी घी को जलने से बचाएगा, वरना अगर घी जल जाएगा तो उसका फ्लेवर हीव सारा का सारा स्पोईल हो जाएगा, इसमें तो खड़ी लाल मिर्च, क्योंकि धाबा स्टाइल बना रहे हैं तो थोड़ा तो धाबा का तड़का आना चाहिए ना, उसके बाद इसमें जाएगा थोड़ा सा जीरा जब जीरा अच्छी से चटक जाए, फिर इसमें हम दालेंगे, तीन से चार हरी लाइची, एक दा में पाच्छी लाउंग डाला है, यह जिते भी खड़े मसाले है, हमारे जो तेल है उसको बहुत ही अच्छा एक फ्लेवर देंगे, लिए मसाले एक दो मिनट हो चुका है, अब इसमें हम बारी कटा हुआ तीन बड़े साइस का प्यास डालेंगे, प्यास को में तब तक पक नहीं है, उसलिए ध्यान रखिए गया, कोशिश कीजेगा कि प्यास थोड़े बारी की कटे, प्यास पूरे सुनहरे हो चुके है, अब इसमें गया, एक टी स्पून के लगभग, चिंजर गार्लिक पेस्ट, इसे अच्छे से मिक्स कर दीजे, इसमें थोरी कटी हरी मिर्च, अब इसमें जाएंगे, तो बड़े साइस के पारी कट हुए टमाटर, फिर से जैसे कि मैंने पहले भी बताया था, कि ये बाचलर्स को रखके दिमाग में बनाया है, तो इसमें कम से कम ही ऐसी चीजें की गई हो, जो बाचलर्स अपने घर पे ना कर पाए, जब टमाटर और प्याज हमारे अच्छे से पक जाएंगे, तब इसमें हम डालेंगे, एक टी स्पून घनिया पावडर, थोड़ा सा हल्दी, लाल मेच, एक टी स्पून के लगभग, इसे मच्चे से मिच्स कर देता है, जो कि हमारे मसाले अच्छे से पक चुके हैं, तो इसे हमें और बहुत जादा देर नहीं बुनना है, इसे बस अच्छे से मिच्स कर दे रहे है, इसके बाद अब इसमें हम डालेंगे पानी, ग्रेवी की जो भी कंसिस्टेंसिया है, आप अपने एक्छा नुसार रख सकते ह इसे मैंने बहुत जादा ड्राय या बहुत जादा ग्रेवी वाला नहीं रखा है, इसमें अच्छे सा उबाल आ चुका है, अब इस स्टेज पेस में हम हमारे पनीर के टुकलो को डाल देंगे, पनीर के टुकलो को डालने के बाद थोरा ध्यान रखिएगा कि आप इसे सालो को पनीर पे अच्छे से हम लोग लपेट लेंगे, उसके बाद इसमें हम फिर से पानी डालेंगे, ताकि हमें जैसी कंसिस्टेंसी चाहिए वैसी कंसिस्टेंसी अचीव कर सके, एक दम हलके हाथों से चलाना है, बहुत जादा दवाब मत लिखेगा, परना पनीर जो हम बहुत जादा नमक नहीं डालेंगे, क्योंकि हमने पनीर को जब मैरिनेट कर रहे थे तब भी थोड़ा उसमें हमने नमक डाला था, अब यह आखरी में हमारा गया एक टी स्पून के लगभा गरम मसाला, अब एक से दो मिनिट के लिए हम इसे पकाएंगे और अभी इस स्ट क्योंकि यह मुझे थूड़ा सुखा लग रहा है, अब बस एक अच्छा सा उबाल आ जाए, इसके बाद हम गयास की फ्लेम को बंद कर देंगे, इसे ढख देते हैं ताकि उबाल जल्दी आ जाए, लिखिये, एक मिनिट के अंदर उबाल आज चुका है, अब हम गयास की फ्लेम को बंद करेंगे, और इसे गार्निश करेंगे हरी धन्ये के साथ, चानल को लाइक से सस्क्राइब करना ना भूले और अपना ध्यान रखियेगा, धन्यवाद